तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे क्या बोला गया है। While diluting an acid, why is it recommended that the acid should be added to water and not water to the acid? अगर हम यहाँ पे किसी एसिड को डाइल्यूट करते हैं तो हमेशा ये बोला जाता है कि हमें पानी में क्या मिलाना होता है, एसिड मिलाना होता है, ना कि एसिड में पानी। ऐसा क्यों बोला जाता है ये हम जानेंगे इस आंसर में। तो देखते हैं इसके आंसर में यहाँ पे क्या बोला गया है। The process of dissolving an acid in water is a highly exothermic in which a large amount of heat is evolve. तो यहाँ पे एसिड और वाटर का जो यहाँ पे प्रोसेस होता है मिलाने का, वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, हाईली एक्सोथर्मिक। हाईली एक्सोथर्मिक ये होता है कि यहाँ पे large amount of heat produce होती है जो यहाँ पे नुकसान दे सकती है। इसलिए हमें यहाँ पे क्या होता है, पानी में एसिड मिलाना होता है, वो भी काफ़ी धीरे धीरे। तो यहाँ पे प्रिकॉशन भी लेना पड़ता है, तो यहाँ पे वही बोला गया है, precaution should be taken while mixing a concentrated acid, acid with water. तो जो हमारा डाइल्यूट मतलब होता है कि पहला जो हमारा सॉल्यूशन था एसिड का वो हमारा क्या था, कंसनट्रेटेड था। अब हम उसको क्या कर रहे हैं, डाइल्यूट कर रहे हैं। तो डाइल्यूट कब होगा, जब उसमें पानी की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी। तो हमें क्या करना होता है, हमें वाटर में धीरे धीरे करके एसिड मिलाना पड़ता है, तो उसमें काफ़ी प्रिकॉशन लेनी पड़ती है, तो वो यहाँ पे बोला गया है। The acid must always be added slowly to water because evolved heat is easily absorb by the large amount of water. तो यहाँ पे होता क्या है, जो हमारा एसिड होता है वो हमें जो वाटर में मिक्स करना होता है वो काफ़ी धीरे धीरे करना होता है। हम काफ़ी धीरे धीरे करेंगे तो जो वाटर बड़ी मात्रा में वहाँ पे प्रेजेंट होता है वो धीरे धीरे हीट को क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, तो वो हमारे लिए फ़ायदेमंद है। अगर वो हीट एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा तो वो क्या होगा, वहाँ पे बबल्स की फॉर्मेशन में बाहर भी आ सकता है। If water is added to concentrated acid, the heat generated may cause the mixture to splash out and cause burns. तो यहाँ पे यही बोला गया है कि अगर हम कंसनट्रेटेड एसिड में डायरेक्ट वहाँ पे वाटर मिक्स करेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, बहुत बड़ी मात्रा में हीट जनरेट होगी और वो हीट क्या होगी, वहाँ पे बाहर आ जाएगी, जिसकी वजह से हमारा हाथ जल सकता है। इसलिए हमेशा हमें क्या करना होता है, वाटर में एसिड धीरे धीरे करके मिलाना चाहिए, नहीं तो हम यहाँ पे उल्टी प्रोसेस करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा हाथ जल सकता है। क्यों जल सकता है, क्योंकि वहाँ पे हीट बहुत बड़ी मात्रा में क्या होगी, प्रोड्यूस होगी। और बाकी जब हम यहाँ पे वाटर में एसिड मिलाते हैं तो वहाँ पे वाटर क्या करता है, इसी उस हीट को यहाँ पे धीरे धीरे एब्जॉर्ब कर लेता है। तो होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।